अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम क्लास सेकेंड ईयर physics के फर्स्ट चैप्टर का टॉपिक Coulomb's law जो है उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। इससे पहले मैंने एक लेक्चर रिकॉर्ड करवाया था एक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के ऊपर। अगर आप लोगों को उसकी समझ नहीं है तो आप लोग उस लेक्चर को यूट्यूब और फेसबुक पे देख सकते हो। तो Coulomb's law जो है, इस लॉ को 1784 में एक फ्रेंच मिलिट्री इंजीनियर जिसका नाम था चार्ल्स डी कूलम, उसने इसको प्रेजेंट किया था। Coulomb's law जो है सतारह सौ चौरासी में, 1784 में इसको एक साइंटिस्ट साइंटिस्ट फ्रेंच मिलिट्री इंजीनियर, उसने जिसका नाम चार्ल्स डी कूलम था, इसको प्रेजेंट किया था। इस लॉ के बारे में उसने पूरी डिटेल जो है लोगों के साथ शेयर की थी। तो Coulomb's law जो है, पहले हम इसकी Statement को समझते हैं कि इसकी Statement क्या है। Coulomb's law की Statement जो है वो ये है कि the force of attraction or repulsion between two point charges is directly proportional to the product of magnitude of charges and inversely proportional to the square of distance between them. ये इसका Statement है और इसके Statement में बहुत सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएगी।
तो इसके Statement में आप लोग देखो, the force of attraction और repulsion between two point charges. अगर मैं यहां पे दो चार्जेस लूं, एक चार्ज जो है उसका नाम क्यू वन है और दूसरा चार्ज जो है उसका नाम क्यू टू है। दो चार्जेस मैंने लिए हैं, लेकिन यहां पे मेरे ऊपर पाबंदी है कि आपने कौन से चार्जेस लेने हैं, पॉइंट चार्जेस। तो पॉइंट चार्ज कौन सा चार्ज होता है? पॉइंट चार्ज। पॉइंट चार्ज जो है वो आपके पास ऐसा चार्ज होगा कि जो क्या होगा, डायमेंशनलेस, ना तो इसकी लेंथ होगी ना इसकी विड्थ, हाइट या वॉल्यूम या एरिया। तो फिर ऐसा चार्ज आपके पास जो है वो पॉइंट चार्ज होगा। या इसको सिंपल हम इस तरह से भी लिख सकते हैं कि एक चार्ज जिसका साइज जो है वो इतना छोटा हो, ये देखो ये साइज इतना छोटा हो कि इनके इन चार्जेस के बीच में जो डिस्टेंस है वो इनके मुकाबले में बहुत ज्यादा हो। पॉइंट चार्ज का मतलब यह है कि एक चार्ज जो है वो साइज में इतना छोटा है, लेट सपोज कि उनके बीच में जो डिस्टेंस है उसके मुकाबले में इसकी साइज बिल्कुल निग्लिजिबल आप ले सकते हो। तो ये कौन सा चार्ज होगा? Point charge. डिफिनीशन में हम लिखेंगे the charge whose size is very small compared to the distance between them. वो चार्ज पॉइंट चार्ज होगा कि जिसकी साइज जो है वो इन दोनों चार्जेस के दरमियान जो फासला है उसके मुकाबले में बहुत ज्यादा कम होगी, बहुत ज्यादा कम होगी। ये एक सिंगल पॉइंट कंसिडर होगा उसके मुकाबले में। तो इधर हमने लिखा है कि the force of attraction और repulsion between two point charges. देखो ये दोनों पॉइंट चार्ज है, एक क्यू वन है और एक क्यू टू है, ये दोनों पॉजिटिव है, तो इन दोनों के बीच में क्या होगी? रिपल्जन होगी। यहां पे फोर्स ऑफ रिपल्जन होगी। और यहां पे अगर मैं एक दो और चार्जेस लूं, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव, तो इन दोनों के बीच में ये जो इसके बीच में तो रिपल्जन थी, तो इसके बीच में क्या होगी? अट्रैक्शन। यहां पे फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगी।
तो ये लॉ हमें क्या कहती है कि the force of attraction और repulsion between two point charges, कि दो पॉइंट चार्जेस लो, या तो इनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगी या क्या होगी, force of repulsion, is directly proportional to the product of magnitude of charges. ये अट्रैक्टिव फोर्स या ये जो रिपल्सिव फोर्स है ये किस तरह होगी? This force will be directly proportional to the product of Q1 and Q2. ये जो Q1 charge है और ये जो Q2 charge है, जब दोनों का आपस में हम प्रोडक्ट लेते हैं तो ये फोर्स को क्या होगी, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी। लेकिन ये चीज कब होगी? ये चीज तब होगी जब आपके पास रेडियस और मीडियम क्या होंगे, कांस्टेंट। देखो ये लॉ हमें ये कहती है कि फॉर एग्जांपल ये जो चार्ज Q1 है ये 2 कूलम है, ये Q2 भी 2 कूलम है, ठीक है। तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट आएगा वो कितना आएगा, 4 कूलम। अगर मैं इस तरह करता हूं कि इसको 4 कर लेता हूं और इसको भी 4 कर लेता हूं तो इसका प्रोडक्ट कितना आ रहा है, 16 कूलम, ठीक है। ये लॉ हमें ये कहती है कि इनके बीच में ये जो फोर्स ऑफ रिपल्जन है या ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, अगर इन दोनों के प्रोडक्ट को आप बढ़ाते हो तो ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्जन जो है वो भी क्या होगी, बढ़ जाएगी। लेकिन ये अट्रैक्शन और रिपल्जन कब होगी, जब इन दोनों के बीच में ये जो डिस्टेंस है आर, वो क्या होगा, कांस्टेंट होगा, और इन दोनों के बीच में ये जो मीडियम है एप्सिलॉन not, वो क्या होगा, कांस्टेंट होगा। अगर दो पॉइंट चार्जेस है उनके बीच में मीडियम जो है उसको आप चेंज नहीं कर रहे हो और डिस्टेंस चेंज नहीं कर रहे हो, सिर्फ इन दोनों का मैग्नीट्यूड जो है वो बढ़ा रहे हो, तो इन दोनों के बीच में ये जो अट्रैक्टिव या रिपल्सिव फोर्स हुई होगी वो भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। ये इसका Statement में फर्स्ट पोर्शन है, इसको मैंने इक्वेशन नंबर 1 का नाम दिया है। अब इसके बाद इन लोगों ने लिखा है कि the product inversely proportional to the square of the distance between them, कि ये जो अट्रैक्टिव या ये जो रिपल्सिव फोर्स है ये आपके पास इनवर्सली प्रोपोर्शनल है 1 डिवाइडेड बाय आर स्क्वायर के। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि अगर इफ Q1 Q2 का जो प्रोडक्ट है उसको आप कांस्टेंट रखते हो और एप्सिलॉन not को आप कांस्टेंट रखते हो, देखो इस फिक्र का मतलब यह है कि अगर आपने मैग्नीट्यूड को कांस्टेंट रखा, लेट सपोज टू टू कूलम रखा, और इन दोनों के बीच में ये जो मीडियम है इसको भी कांस्टेंट रखा, चेंज नहीं किया, तो अगर आप डिस्टेंस जो है उसको आप स्मॉल कर लेते हो या डिस्टेंस को आप क्या कर लेते हो, लार्ज कर लेते हो, तो डिस्टेंस के साथ इस फोर्स का इनवर्स रिलेशन है, लेकिन किस चीज में है, स्क्वायर में। स्क्वायर जो है इस लॉ को इसी वजह से हम इनवर्स स्क्वायर लॉ भी कहते हैं। ये जो यहां पे आर है ये बेसिकली क्या है, आर जो है वो इन दो चार्जेस के बीच में डिस्टेंस है। क्या है, डिस्टेंस, कि ये एक चार्ज जो है ये दूसरे चार्ज से किस कितने फासले के ऊपर रखा है। और जब यहां पे ये आर स्क्वायर आ गया है और वन डिवाइडेड आ गया है और यहाँ पे ये वाला साइन भी आ गया है, तो इसको हम इनवर्स स्क्वायर लॉ कहते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि बेसिकली ये आर स्क्वायर है क्या। अभी मैं समझाता हूं। जब कूलम ने इन चार्जेस के बीच में ये जो फोर्स है इसको, इसकी मैग्नीट्यूड को फाइंड करना चाहा और ये चीज हमें बताई कि ये किस चीज के साथ कम होती है और किसके साथ ज्यादा होती है, तो उसने देखा कि आर को अगर मैं स्क्वायर टाइम बढ़ाता हूं तो फोर्स जो है सिंगल टाइम क्या होती है, कम होती है, या तो फोर टाइम कम होती है। और अगर आर को मैं फोर टाइम बढ़ाता हूं, लेट सपोज आर को मैंने वैल्यू दी है फोर आर, तो मेरे पास जो है क्या आ जाएगा, फोर आर का स्क्वायर, ये तो आर स्क्वायर है, तो इससे F is inversely one divided by sixteen, तो फोर्स कितने टाइम कम होगी, सिक्सटीन। आर स्क्वायर जो है ये एक मैथमेटिकल रिलेशनशिप उसने फाइंड किए और एक्सपेरिमेंटली भी ये चीज वेरीफाइड है कि जब आप आर को स्क्वायर टाइम बढ़ाते हो तो फोर्स जो है उसकी इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगी और, अ, उसमें क्या चीज आएगी, डिक्रीज आएगी। कुछ स्टूडेंट जो है वो इस चीज को इस तरह भी लेते हैं कि यहाँ पे एक चार्ज का रेडियस आर है और दूसरे चार्ज का भी रेडियस क्या है, आर है, तो इससे आर स्क्वायर आएगा। तो ये चीज गलत है क्योंकि इन दोनों के बीच में ये जो डिस्टेंस है ये भी आर है, तो फिर तो आप इससे आर क्यूब बनना चाहिए, ये चीज गलत है। आपने सिर्फ इस चीज को इस तरह से सीखना है कि ये जो आर स्क्वायर है ये इनवर्स स्क्वायर लॉ है, और यहाँ पे आर स्क्वायर क्यों पुट किया गया है, इसी वजह से पुट किया गया है कि जब आप आर को स्क्वायर टाइम बढ़ाते हो तो ये फोर्स का इनवर्स भी होता है और फोर्स के ऊपर ये स्क्वायर टाइम इफेक्ट करता है। ठीक है, अब दोनों इक्वेशंस को आपस में कंबाइन कर लो, कंबाइन इक्वेशन वन एंड टू।
ठीक है, दोनों इक्वेशन को कंबाइन कर लो, आपके पास क्या आ रहा है, F is directly proportional to Q one Q two divided by R square. यहां पे ये जो प्रोपोर्शनलिटी का साइन है, जब आप इसको रिमूव करवाते हो, हटाते हो और इक्वलिटी में इसको तब्दील करते हो, तो यहाँ पे आप एक कांस्टेंट लगाओगे, तो वो है F is equal to K, K Q one Q two divided by R square. ठीक है, यहां पे ये जो K है ये अभी क्या शो करता है, K क्या है, ये Coulomb's constant है या कूलम्ब एक कांस्टेंट भी इसको कहते हैं। अब इसका मतलब क्या है, K is a Coulomb constant, K जो है वो एक Coulomb constant है और ये बराबर किस चीज के है, K is equal to K one by four pi epsilon naught. K जो है वो दो चीजों के ऊपर डिपेंड करता है, एक डिपेंड करता है यूनिट के ऊपर और दूसरा डिपेंड करता है मीडियम के ऊपर। हमारे बुक में जो यूनिट है वो इधर हम निकाल लेंगे और मीडियम जो है वो यहाँ पे ये जो एप्सिलॉन not आ रहा है ये बेसिकली मीडियम को शो कर रहा है। अभी मैं बताता हूँ, ये जो K है, K is equal to one by four pi epsilon naught, इसमें ये जो फोर पाई है ये हमारे पास ज्योमेट्री के लिए है। किस चीज के लिए? ज्योमेट्री। और आप सबको पता है कि चार्ज जो है वो कि वो थ्री डायमेंशनल होता है और स्फेरिकल भी होता है, इसी वजह से हमने यहाँ पे क्या चीज इस्तेमाल की है, फोर पाई। और इसके बाद ये जो एप्सिलॉन not है, ये एप्सिलॉन not basically क्या है, एप्सिलॉन not ये हमें क्या शो करता है, मीडियम। क्या शो करता है, मीडियम। और एप्सिलॉन not को हम तब इस्तेमाल कर सकते हैं जब आपके पास इन दो चार्जेस के बीच में ये जो मीडियम है ये किस चीज का हो, या तो एयर हो या क्या हो, वैक्यूम हो। ठीक है, तो फिर आप एप्सिलॉन not को इस्तेमाल करोगे। और एप्सिलॉन not को हम क्या कहते हैं, permittivity of free space, permittivity of free space. ठीक है, अभी हम इस साइड को मिटाते हैं और इस के जो है वो हमने इधर लिखा था K is equal to K one by four pi epsilon naught. ठीक है, एप्सिलॉन not का मैंने आप लोगों को कहा कि ये permittivity को शो करता है, permittivity ऑफ फ्री स्पेस। अभी ये permittivity है क्या, इसको समझो। Permittivity, what is permittivity? Permittivity का यहां पे सिंपल मतलब है कि ये जो दो चार्जेस हैं, पॉइंट चार्जेस, इन दोनों के बीच में या अट्रैक्टिव अट्रैक्टिव फोर्स है या रिपल्सिव फोर्स है। यहां पे इसके बीच में जो आपने मीडियम रखा है, ये मीडियम कितना एलाउ करता है, कितना अट्रैक्शन और रिपल्जन को एलाउ करता है, अपने ऊपर से अपने ऊपर से कितनी इजाजत देता है कि आप इतनी अट्रैक्शन करो या इतनी क्या करो, रिपल्जन करो। permittivity बेसिकली यहां पे परमिशन के जुमरे में आता है।
देखो अगर मैं इन दोनों चार्जेस के बीच में एयर रखूं तो आपने यहाँ पे एप्सिलॉन not रखना है। अगर मैंने इन दोनों चार्जेस के बीच में कोई और चीज रखी, कोई भी चीज है एयर से हट कर है, तो यहाँ पे मैं एप्सिलॉन करूंगा। अब permittivity का यहाँ पे फिजिकली मतलब ये है कि देखो ये आपस में रिपल्जन करेंगी, देखो ये भी रिपेल करेगी, और ये जब इन दोनों के बीच में अगर मैं एक फॉर एग्जांपल एक पेज रखूं या इसके बीच में मैं एक वुड रखूं, तो ये पॉजिटिव चार्ज जो है और ये जो पॉजिटिव चार्ज है इसके बीच में ये जो रिपल्सिव फोर्स है इसको ये वुड इतनी इजाजत नहीं देगा जितना ये एयर इसको इजाजत दे रहे हैं। बेसिकली यहाँ पे ये जो इजाजत है या ये जो परमिशन है या ये जो या या, या इसकी जो अट्रैक्टिव और रिपल्सिव फोर्स है इनको जो अलाउ करता है कि इतने लाइंस मेरे ऊपर से पास होंगे या इतनी फोर्स जो है मैं डिक्रीज करूंगी, तो ये चीज जो है बेसिकली यहां पे permittivity है। क्या है? permittivity. अच्छा, अब के की वैल्यू है यहां पे, या के की हम पहले यूनिट निकालते हैं, यूनिट ऑफ के। के जो है उसकी यूनिट क्या है, यहां पे इक्वेशन ले लो, F is equal to K, K Q one Q two divided by R square. R square को उधर मल्टीप्लाई करो तो आपके पास आ जाएगा R square F is equal to K, K Q one Q two. Q one Q two के ऊपर डिवाइड कर लो, आपके पास आ जाएगा K is equal to K R square F divided by Q one Q two. अब यहां पे यूनिट लगाओ, देखो आपके पास आ जाएगा K is equal to K, force की यूनिट न्यूटन, आर की यूनिट मीटर स्क्वायर, और कूलम और कूलम ये क्या आ जाएगा, कूलम इनवर्स स्क्वायर। तो ये आपके पास किसकी यूनिट है, के की यूनिट है। अब अगर आप इसकी जो वैल्यू है वो फाइंड करना चाहते हो तो वो किस तरह फाइंड करोगे, देखो आप इस तरह K is equal to K one by four pi epsilon naught. Epsilon naught जो है वो आपके पास किस चीज के बराबर है, eight point eight five cross ten की पावर माइनस ट्वेल्व। इसकी वैल्यू ये है, यहां पे पुट करो K is equal to K one divided by four cross three point one four cross eight point eight five cross ten की पावर माइनस ट्वेल्व। इससे तकरीबन आपके पास जो वैल्यू आएगी वो आएगी नाइन क्रॉस टेन की पावर माइनस नाइन। ये आपके पास किसकी वैल्यू आ रही है, के की वैल्यू आ रही है, ठीक है। अब ये जो एप्सिलॉन not है यहाँ पे मैंने इसके साथ यूनिट नहीं लगाया है। अगर आप यो, लोग यूनिट लगाना चाहते हो तो यूनिट कैसे फाइंड करोगे, देखो इसी इक्वेशन से आप आ, निकाल सकते हो।
कि F is equal to one divided by four pi epsilon naught Q one Q two divided by R square. F की यूनिट क्या है? Newton. One divided by epsilon naught यहाँ पे लगाओ, फोर पाई को फिलहाल आप स्किप करो। इसकी यूनिट क्या होगी? कूलम स्क्वायर, इसकी यूनिट मीटर स्क्वायर। यहाँ पे मीटर मल्टीप्लाई करो, newton dot metre square is equal to के one divided by epsilon naught square into coulomb. Coulomb square के ऊपर डिवाइड करो तो newton dot metre square divided by coulomb square is equal to के one divided by epsilon naught. Epsilon naught को उल्टा करो, epsilon naught is equal to के coulomb square dot newton inverse. इसको जब आप उल्टा करोगे तो ये तो नीचे आ जाएगा, तो इस तरह आ जाएगा। देखो coulomb square dot newton dot metre square, इसको ऊपर करो, epsilon naught is equal to के newton dot metre inverse dot coulomb inverse. Coulomb को रहने दो, इसको इनवर्स करो, ठीक है। ये आपके पास हाँ।